दोस्तों आज बात करने वाले हैं 21 सथी की पहले स्मार्ट सिटी के बारे में जो की अल्ट्रा मॉडन ग्रिन सिटी है इसके सांथ ही यह दुनिया की पहले इंटिग्रेटेट सिटी है आज हम बात करने वाले हैं 36 गड की नई राजदानी नवारायपूर के बारे में जो की काओं को मिला कर 40 सेक्टर्स यहां पर बनाये गए हैं चिन में से 21 सेक्टर्स रेजर्व हैं रेशिडेंशिल के लिए दोस्तों 36 गड़ के प्रमुख सरकारी कार्यालों के हेड़कौर्टर्स आपको नवा रायपूर में देखन को मिलेगा इसके साथ ही 36 गड़ का पूरा मंत्रा ले रायपूर से सिफ्ट करके नवा रायपूर में बनाया गया है आपको बता दे कि जो की पूरी तरीके से ऑपरेशनल है न्यू रायपूर सेटी को 36 गड़ का फाइनेंशियल हब ट्रेड होटी स्पॉट एजुकेशन सेटर यहां पर बहुत ही सबसे बड़ा होटी स्पॉट टेश्टिनेशन बन चुका है न्यू रायपूर सेहर इस लिस्ट में आपको बता दे कि एशिया का सबसे बड़ा मैनमेड जंगल सफारी नए रायपूर सेहर में ही है जो की सेक्टर 39 में इस्तित है इसे नंदन वन जंगल सफारी के नाम से ज साथी वन या शाकाहरी शफारी यो कि 30 हेक्टियर में है यह पूरी एसिया का सबसे बड़ा मैड मेड जंगल सफारी है इसमें आपको जू भी देखने को मिलेगा दोस्तों नए रायपूर सेहर में तीन लेक है मिन्स की आपको मैड मेड तीन आपको लेक देखने को मिलेंग इस लिष्ट में दोस्तों सेंटल पार्क जिसे अटल पार्क के नाम से जाना जाता है बहुत ही खुबसूरत बहुत ही बड़ा बहुत ही सांदार आपको नए रायपूर सेहर में सेंटल पार्क अटल पार्क आपको देखने को मिलेगा एक और बहुत ही खुबसूरत अगर ह आपको देखने को मिलेगा इसके साथ ही नए रायपूर सहर में फन सेटी, एमेजमेंट पार्क, वाटर पार्क यह सबी आपको मिल जाता है और आपको बतादें कि लखनाओं की तर्ज पर यहां पर आपको फाउंटेन भी मिलेगा फाउंटेन के साथ म्यूजिक का आपको experience होने वाला है दूस्तों 36 गड़ का culture भी पूरी दुनिया में बहुत ही famous है तो अगर आपको 36 गड़ का culture देख रहा है तो आप आए नए रायपूर के पुर्खोती मुक्तांगन जो की art gallery है historical museum कह सकते हैं यह जगह culture theme पर पूरी तरीके से आधारित है आपको 36 गड़ के जीवन संबंदी प्रदर्चनी आर्डवी इस museum इस जगह पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों अब बात करते हैं नए रायपूर के education system के बारे में तो आपको पता दे कि सरकार के दोबारा यहां पर quality education system पर focus किया जा रहा है यहां पर आपको अगर हम operational institute की बात की जाए तो यहां पर national law university operational है तिरपल आइटी ऑपरेशनल है आई आई एम मिन्स की इंडियन इंस्टुट्यूट ऑफ मैनेजमेंट रायपूर का campus operational है आपको इस सहर में देखने को मिलेगा तो अहीं दूस्तों अब बात करते हैं नए रायपूर सहर के transportation transit system के बारे में तो इस लिस्ट में सहां पर BRTSB operational है रायपूर जंसन से नियू रायपूर city के लिए और साथ ही second corridor है पूरे नियू रायपूर city के अलग सेक्टर के लिए जैसे कि यह आप view देख रहे हूं यह पूरी तरीके से luxury buses हैं इसके साथ ही इसमें GPS भी आपको मिलेगा और साथ ही fully ACB वही नए रायपूर सहर के nearest railway station की बात की है तो रायपूर आपको जाना पड़ेगा अगर आपको train पकड़ना है किसी भी city के लिए आपको बता दे कि आने वाले समय में आने वाले future में new रायपूर city में आपको railway station भी मिलेगा यहाँ पर four railway station proposed है जिनमें आपका नवा रायपूर railway station कुद्योग railway station CBD railway station और मुक्तांगन यह चार railway station है जोगी ongoing project है यहां पर line बिछाई जा रही है future में आपके नवा रायपूर सहर में four railway station होने वाले हैं जोस्तों नए रायपूर सहर में आपको film city भी देखने को मिलेगी आपको बता दें कि 300 एकड में पुर्खवती मुक्तांगन के पास film city city बनाई जो कि Bollywood के साथ Trolleywood की shooting भी होगी और साथ ही 37 कड की कलाकारों को भी मुका मिलेगा यहां का जो film उद्योग है इसको भी बढ़ावा मिलेगा जोस्तों निव रायपूर सिटी में shopping करना है तो आप जा सकते हैं time square mall इसके साथ ही sector 27 भी आप जा सकते हैं shopping के लिए one of the best sector in new रायपूर city sector 27 यहां पर आपको retail shop भी आपको मिलेंगे और साथ ही estate shopping भी आप कर सकते हो grocery के भी item मिल जाएंगे और साथ ही यह residential sector भी है साथ ही guys 36 गड का पहला central business district CBD नए रायपूर के sector 27 में बनाया गया है यहां पर आपको retail shop, shopping complex, cafeteria, food point, banks और भी कापी सारे यहां पर आपको अलग-अलग sector के offices या complex आपको CBD में देखने को मिलेगा हम उमीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आएगी अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजेगा नए रायपूर सहर के बारे में आप का क्या है सुजाओ वो मुझे कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताईए